देश में चेक बाउंस के बहुत से मामले हैं लेकिन अभी तक इन मामलों में कोई भी रिजल्ट नहीं निकल पाया है अब इने मामलों पर सरकार नया प्लान तयार कर रही है अगर किसी का चेक बाउंस हुआ है तो ना सिर्फ उस पर कानूनी कारवई की जाएगी बलकि व्यक्ति के दूसरे अकाउंट से पैसे की बसूली भी होगी सरकार ने अरिबियाई के साथ मिलकर पूरी तयारी की है और जल्द ही नया सिस्टम लागू कर सकती है दूसरे खाते से पैसों की बसूली का सीधा मतलब यह हुआ की चेक होल्डर को हर साल में पैसे चुकाने होंगे और साथ ही सज़ा भी हो सकती है एक रिपोर्ट में कहा गया है कि यह प्रोसेज डेबलप होने के बाद चेक बाउंस वाले कंपनी या व्यक्ति का क्रेडिट स्क्वेर भी बिगड़ेगा इसके अलावा इन मामलों के लिए लॉन डिफाल का नियम भी लागू होंगे इससे चेक बाउंस के मामले में कम हो जाएगी और खुछ चेक बाउंस करने से लोग पीछे हटेंगे RBI और सरकार ने इस नियम को लेकर पिछले हफ़ते ही बैटर की थी इस नियम को लेकर कहा गया था कि इसके आने से चैक बाॉंस होने पर कोई नया अकाउंट भी नहीं खोल सकता है और साथ ही दूसरे अकाउंट से पैसों की बसूली भी होगी चैक बाउंस के मामले में दो साल की सजा का प्रापधान है और आने वाले समय में इसमें बदला भी किया जा सकता है पीटी आई के अनुसार सुप्रीम कोड के एक पैनल ने निगोशी एवल इंस्टूमेंट एक 1881 में कुछ बदलावों का भी सुझाव दिया था बता दे कि निगोशी एवल इंस्टूमेंट एक 1881 एनाई एक के तहरे चैक बाउंस होने पर सजा का प्रापधान भी है असल निउस बीरो रिपोर्ट